Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी के एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास टेंथ की सामाजिक विज्ञान में Geography यानी कि भूगोल का चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। और आज हम जानने वाले हैं खनिजों का वर्गीकरण। आज का टॉपिक है खनिज कितने प्रकार के होते हैं, <coughs> किन किन प्रकारों में खनिजों को बांटा गया है। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ MP board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं, जैसे कि क्रैश कोर्स हो गया, स्पोकन इंग्लिश हो गई और वैदिक मैथ्स। और इतने सारे कोर्सेज आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, यानी कि किसी भी कोर्स को पढ़ने के लिए किसी भी तरीके की फीस देने की जरूरत नहीं है, किसी भी तरीके के पेड सब्सक्रिप्शन की जरूरत नहीं है। ऑलराइट, अगर आपको ई बुक्स और नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए और सारी जानकारी प्राप्त कर लीजिए। तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। खनिजों का वर्गीकरण, क्या कितने प्रकार के होते हैं खनिज? इसके पहले दो वीडियोस मैंने आपको प्रोवाइड कराए हैं, जिसमें बताया है, एक में बताया है कि खनिज क्या होते हैं और दूसरे में बताया है कि खनिज कहाँ होते हैं, खनिजों की उपलब्धता, कि खनिज कहाँ पाए जाते हैं प्राकृतिक रूप से। ऑलराइट, अब अब बारी आएगी अगले स्टेप की, जिसमें हम जानेंगे खनिज कितने प्रकार के होते हैं। तो देखें, <coughs> खनिज जो है तीन भागों में बांटे गए हैं, धात्विक, अधात्विक और ऊर्जा खनिज। जी हाँ, तो सबसे पहले जब हम बात करें तो महासागरीय जल में भी विशाल मात्रा में खनिज पाए जाते हैं। खनिजों की उपलब्धता की जब हमने बात करी थी तो उसमें चट्टानों के बारे में जाना था, लेकिन अब एक और नई चीज पता चलती है कि महासागरीय जल में भी विशाल मात्रा में खनिज पाए जाते हैं। अब जल में कौन से खनिज पाए जाते हैं भाई साहब? नमक। नमक पाया जाता है, सामान्य नमक कहाँ से मिलता है हमें? समुंदर से ही मिलता है। एक चीज और जानी थी पिछले सेशन में कि चट्टानों में भी नमक पाया जाता है। जो हम सेंधा नमक उपयोग में लाते हैं वो चट्टानी नमक होता है और नमक का सबसे शुद्ध रूप होता है। और एक पाया जाता है नमक महासागरों में, ठीक है, जो नमक जो आपके पैकेटों में बंद आता है या फिर छोटे-छोटे, इतनी छोटे-छोटे पत्थरों जैसी संरचना होती है, ठीक है, वो सफेद नमक जिसे हम बोलते हैं। फिर मैग्नीशियम, ब्रोमाइन, ये सब कहाँ पाए जाते हैं? महासागरीय जल में पाए जाते हैं। फिर उसके बाद हम देखें खनिजों का तीन भागों में वर्गीकरण किया जा सकता है। पहला है धात्विक खनिज, दूसरा है अधात्विक खनिज और तीसरा है क्या? ऊर्जा खनिज।
ठीक है, धात्विक खनिज क्या हो सकते हैं? धात्विक खनिज जिनमें धातु पाई जाती है, अधात्विक खनिज जिनमें धातु नहीं पाई जाती है, और ऊर्जा खनिज यानी कि जिन खनिजों से ऊर्जा, एनर्जी की प्राप्ति होती है। ऑलराइट, ये हो गई बेसिक सी बात। अब कहानी क्या है? सबसे पहले खनिजों के प्रकार में हम चर्चा करेंगे धात्विक खनिज की। धात्विक खनिज तो वे खनिज जिनमें धातु होती है, तो इस खनिज में धातु होती है। वे खनिज जिनमें धातु होती है उन्हें क्या कहते हैं? धात्विक खनिज। धात्विक खनिज में हम बात करेंगे किसकी? फिर लौह खनिज की बात करेंगे। लौह खनिज कौन से होते हैं? तो लौह खनिज वे होते हैं जिनसे लोहा प्राप्त किया जाता है या जिनमें लोहे की मात्रा होती है। ऑलराइट, फिर लौह खनिज जो है, लौह खनिज धात्विक खनिजों के कुल उत्पादन मूल्य के तीन चौथाई भाग का योगदान करते हैं। लौह खनिज जो है धात्विक खनिजों के कुल उत्पादन मूल्य के तीन चौथाई भाग का योगदान करते हैं। जो धात्विक खनिज होते हैं जिनमें धातु होती है, ठीक है, उनके तीन चौथाई भाग का योगदान किसका होता है? लौह खनिजों का होता है। लौह खनिज भी किस प्रकार के खनिज हैं? लौह खनिज भी जो है धात्विक खनिज हैं, जो कि कुल धात्विक खनिजों के तीन चौथाई भाग का योगदान करते हैं लौह खनिज। यानी कि कुल धातु खनिजों में तीन चौथाई मात्रा जो है किनकी होती है? लौह खनिजों की होती है, जिनमें लोहा पाया जाता है। फिर ये धातु शोधन उद्योगों के विकास को मजबूत आधार प्रदान करते हैं। वे उद्योग जिनमें धातुओं का शोधन किया जाता है, उन उद्योगों के विकास को मजबूत आधार प्रदान करते हैं लौह खनिज। और सबसे बड़ी विशेषता लोहा की ये होती है कि उसके बिना, लोहा के बिना कोई भी उद्योग नहीं चल सकता। यानी कि <coughs> उद्योगों का जो आधारभूत खनिज होता है वो होता है आपका लौह खनिज। ठीक है, कोई भी उद्योग हो, क्या मशीनों के बिना काम होता है? उद्योग यानी कि मशीन, जहां इंसानों की जगह मशीनों से काम कराया जा रहा हो, यानी कि मशीन वहां पर काम करती हो। मशीन किसकी बनी होती है? लोहा की बनी होती है। तो किसी भी उद्योग के लिए आधारभूत खनिज कौन सा हुआ? उद्योगों के विकास को मजबूत कौन बना रहा है, मजबूत आधार कौन प्रदान कर रहा है? लौह खनिज। ऑलराइट, अब देखो, हाँ जी, महत्वपूर्ण खनिज में हम सबसे पहले यहाँ पर देखें लौह अयस्क क्षेत्र और लौह अयस्क खदानें और लौह अयस्क निर्यातक पत्तन की बात करें। यहाँ पर काफी सारी चीजें हमें बताई गई हैं, जैसे कि लोहा के बारे में, लौह अयस्क खनिजों के बारे में, लौह अयस्क निर्यातक पत्तन के बारे में, फिर मैंगनीज, बॉक्साइट, अभ्रक।
काफी सारे खनिजों के बारे में बताया गया। तो हम अभी क्या जान रहे हैं, लौह खनिज की बात जान रहे हैं। तो लौह अयस्क क्षेत्र कहाँ है जहाँ से लौह अयस्क प्राप्त होता है, ठीक है, लौह अयस्क की खानें कहाँ पर हैं, ठीक है, और लौह अयस्क निर्यातक पत्तन कहाँ है, वे पत्तन, पत्तन यानी कि बंदरगाह जहाँ से लोहा निर्यात किया जाता है, उन बंदरगाहों से, उन पत्तन से दूसरी जगहों को भेजा जाता है, ठीक है। देखा जाए तो ध्यान से सुनना, पूरा मैं बहुत अच्छे से समझाऊँगी और बेसिकली इन तीनों चीजों की बात हम करेंगे, लौह अयस्क क्षेत्र, लौह अयस्क खाने और लौह अयस्क निर्यातक पत्तन, ठीक है। तीन बातें अभी इस स्लाइड में हम सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लौह अयस्क क्षेत्रों को देख लें, क्या बिल्कुल देख लेते हैं। लौह अयस्क क्षेत्र, ये जो है लौह अयस्क क्षेत्र को देखें। अब ये लौह अयस्क क्षेत्र एकदम स्पष्ट दिखाई दे रहा है, ये कलर दिखाई दे रहा है आपको, क्लियर है बात। अब लौह अयस्क क्षेत्र देखें तो कुछ ऐसी संरचना बनी हुई है, कुछ ऐसी संरचना बनी हुई है, ध्यान से देखना। <coughs> हाँ जी, कुछ ऐसी संरचना आपको दिखाई देगी, इसके अंदर बारीक बारीक लाइन आपको दिखाई देंगी, कुछ इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके का जो क्षेत्र है आपको किस क्षेत्र के रूप में दर्शाया गया है, लौह अयस्क क्षेत्र के रूप में। अब देख लेते हैं इसको, लौह अयस्क क्षेत्र। तो देखें ये क्षेत्र देखो आप, ये क्षेत्र देखो, ये कौन सा क्षेत्र है, ये देखें आप, ये कौन सा तट है, पश्चिमी तट है, ये पश्चिम दिशा है, ठीक है। दिशाओं को भी मेंशन कर लेते हैं। ये है आपकी पश्चिम दिशा, ये है आपकी पूर्व दिशा, ये है उत्तर और ये है दक्षिण। ऑलराइट, अब क्या है, हम्म हम्म तो ये जो <clears throat> पश्चिमी तट पर आपको रत्नागिरी, गोवा, मार्मागाओ वाला क्षेत्र दिखाई दे रहा है, किस क्षेत्र के रूप में दिखाई दे रहा है, लौह अयस्क क्षेत्र के रूप में, ठीक है। फिर एक और पेटी जैसी संरचना आपको दिखाई दे रही है, चित्रदुर्ग, बल्लारी, तुमकुरु, कुद्रेमुख, मंगलुरु, ये भी जो है लौह अयस्क क्षेत्र के रूप में दिखाई दे रहा है। फिर देखें ये वाली जो पेटी है, ठीक है, भंडारा, मैकाल, चंद्रपुर, बैलाडीला, किस रूप में दिखाई दे रही है, लौह अयस्क क्षेत्र के रूप में। फिर देखें सुंदरगढ़, गोवा, केंदुझर, मयूरभंज, उड़ीसा वाला क्षेत्र जो दिखाई दे रहा है, पूरब की तरफ जो क्षेत्र दिखाई दे रहा है वो भी लौह अयस्क क्षेत्र के रूप में दिखाई दे रहा है। अब ध्यान से सुनिएगा, जो क्षेत्र लौह अयस्क क्षेत्रों के रूप में दिखाई दे रहे हैं वहीं पर आप देखें लाल रंग का त्रिकोण बना है, ठीक है, ध्यान से देखना है, लाल रंग का त्रिकोण आप देखें यहां पर, लाल रंग का ट्रायंगल, ऐसी संरचना जो आपको दिखेगी, ये देखें कुछ इस प्रकार की संरचना। सबसे पहले तो ये किस रूप में दिखाई दिया था? लौह अयस्क क्षेत्र, ठीक, ये क्या है? लौह अयस्क क्षेत्र। फिर त्रिकोण जैसी लाल त्रिकोण, रेड ट्रायंगल जैसी संरचना जो है वो किस रूप में दिखाई दे रही है? आ, ये है आपकी लौह अयस्क खाने, लौह अयस्क खाने, ठीक है, यानी कि लौह अयस्क की खदानें कहाँ कहाँ हैं। तो देखें आ, <coughs> जो है ये देखो रत्नागिरी एक जगह दिख गई, ठीक, गोवा और फिर बल्लारी, चित्रदुर्ग, तुमकुर, कुद्रेमुख, चिकमंगलूर, ठीक, फिर बैलाडीला, चंद्रपुर, दुर्ग, फिर गुआ, केंदुझर और मयूरभंज लौह अयस्क खाने हैं, ठीक है, जो लौह अयस्क क्षेत्रों में ही दिखाई दे रही हैं। फिर तीसरी बात हमें क्या करनी थी, जो काले रंग का बॉक्स बना हुआ है कुछ इस तरीके से, काले रंग का बॉक्स, सबसे पहले तो भाई सफेद के ऊपर काला दिखेगा, काले के ऊपर सफेद तो नहीं, काले के ऊपर काला तो नहीं दिखेगा, ठीक है, सफेद के ऊपर ही काला दिखेगा। तो जो इस तरीके का आपको बॉक्स है, एक मिनट एक मिनट रुकिएगा, बस एक मिनट में आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। जहां पर लौह अयस्क क्षेत्र है वहीं पर लौह अयस्क खाने हैं, वहीं पर लौह अयस्क को निर्यात करने वाले यानी कि एक्सपोर्ट करने वाले बंदरगाह पत्तन आपको दिखाई देंगे। हम्म, तो इस तरीके के बॉक्स जैसी संरचना आपको देखने को मिलने वाली है। देखो भाई, ये जो काले रंग का बॉक्स है उस पर ध्यान देना है, काले पे काला नहीं दिखता, इसलिए पहले एक सफेद रंग का बॉक्स बनाया गया है, उसके बाद आपको काले रंग के बॉक्स के माध्यम से लौह अयस्क निर्यात करने वाले बंदरगाह यानी कि पत्तन दिखाए जा रहे हैं, ठीक है। ये किसकी संरचना होगी? ये है आपकी लौह अयस्क बंदरगाह, लौह अयस्क निर्यातक पत्तन या बंदरगाह, दोनों एक ही बातें हैं। ऑलराइट, पत्तन को क्या कहा जाता है? बंदरगाह। चलिए तो देखा जाए ये देखें, ठीक, लौह अयस्क निर्यातक पत्तन कहाँ कहाँ है, ये देखो मार्मा गोवा दिखाई दे रहा है, मार्मा गोवा गोवा का एक बंदरगाह है, ठीक। फिर उसके बाद मंगलुरु देखो भाई साहब, मंगलुरु दिखाई दे रहा है कर्नाटक में। फिर उसके बाद विशाखापट्टनम को देखो, फिर पारादीप उड़ीसा। क्लियर हो रही है बात? ये सब क्या है? लौह अयस्क को निर्यात करने वाले पत्तन है। पत्तन बंदरगाह कहाँ मिलेंगे आपको? तटीय इलाकों पर ही मिलेंगे, बीच में तो नहीं मिलेंगे। जहां तटीय इलाका होगा, नदियों का समुद्र का किनारा होगा, वहीं तो आपको मिलेंगे ये सारे बंदरगाह। क्लियर हो रही है बात? तो तीन चीजें जान ली, लौह अयस्क क्षेत्र, लौह अयस्क खाने, लौह अयस्क निर्यातक पत्तन। ऑलराइट, क्लियर है? चलिए अब चलते हैं आगे। अब लौह अयस्क होता क्या है वास्तव में, <coughs> ठीक है, तो लौह अयस्क जो है एक आधारभूत खनिज है। अभी मैंने आपको बताया था कि बिना लोहे के किसी भी उद्योग की कल्पना नहीं करी जा सकती। ये एक विकास, किसी भी औद्योगिक विकास की रीढ़ के रूप में जाना जाता है, औद्योगिक विकास के आधार स्तंभ के रूप में जाना जाता है लोहा। ठीक है, तो लोहे को क्या कहा गया है? लौह अयस्क एक आधारभूत खनिज है तथा औद्योगिक विकास की रीढ़ है। फिर, फिर क्या बात आती है? मैग्नेटाइट। क्या? मैग्नेटाइट ये लोहे का एक प्रकार होता है जो सर्वोत्तम प्रकार का लौह अयस्क है। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि सर्वोत्तम प्रकार का जो है लौह अयस्क कौन सा है, तो आप कहेंगे मैग्नेटाइट। ये आपसे अति लघुत्तरीय प्रश्न में पूछा जा सकता है या फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है। तो मैग्नेटाइट सर्वोत्तम प्रकार का लौह अयस्क है जिसमें जिसमें 70% लोहांश पाया जाता है। अब आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि मैग्नेटाइट या <coughs> हेमेटाइट या सिडेराइट जो भी लौह अयस्क के प्रकार होते हैं उसमें से आ, सबसे अच्छी कोटि का कौन सा होता है, वो हम पता करेंगे कि किस अयस्क में लोहे की मात्रा सबसे ज्यादा है। तो जो मैग्नेटाइट प्रकार का जो मैग्नेटाइट प्रकार का लौह अयस्क होता है उसमें 70% लोहांश यानी कि लोहे का अंश 70% तक पाया जाता है, इसलिए मैग्नेटाइट को सर्वोत्तम प्रकार का लौह अयस्क कहा गया है। फिर दूसरी बात आती है हेमेटाइट की। हेमेटाइट सर्वाधिक महत्वपूर्ण औद्योगिक लौह अयस्क है। हेमेटाइट क्या है? सबसे महत्वपूर्ण है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, नहीं तो यहीं से कंफ्यूज हो जाते हैं हम। हमें लगता है कि जब हमसे पूछा गया कि सर्वोत्तम प्रकार का कौन सा है तो उसमें हम हेमेटाइट लगा देते हैं। नहीं, हेमेटाइट सबसे महत्वपूर्ण होता है और मैग्नेटाइट सबसे अच्छा लौह होता है। ठीक है, अब हेमेटाइट की बात हो रही है तो इसका अधिकतम मात्रा में उपभोग हुआ है, किंतु इसमें लोहांश की मात्रा मैग्नेटाइट की अपेक्षा थोड़ी कम होती है। इसका उपयोग सबसे ज्यादा होता है, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है, लेकिन लोहे की मात्रा इसमें मैग्नेटाइट से कम होती है। इसमें लोहा जो है 50 से 60 प्रतिशत तक पाया जाता है। कितना कितना पाया जाता है? इसमें लोहे की मात्रा 50 से 60 प्रतिशत तक पाई जाती है। ऑलराइट, क्लियर है तीनों बातें? ठीक, चलिए <coughs> अब क्या है? हम्म तो भारत जो है उच्च कोटि के लोहांश युक्त अयस्क में धनी है, यानी कि मैग्नेटाइट भारत में अच्छी खासी मात्रा में पाया जाता है। फिर भारत में लौह अयस्क की पेटियों की जब हम बात करें तो यहीं पर तो हमने ये पेटियां देखी थी, ये सारी जो है लौह अयस्क की पेटियां ही तो हैं। ये सब क्या है? ये सब लौह अयस्क की पेटियां ही हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो लौह अयस्क की पेटियां देखें तो उड़ीसा झारखंड पेटी, ये जो दिख रहा है आपको ये उड़ीसा झारखंड पेटी है। ठीक है, फिर छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की बात करें तो दुर्गा बस्तर और चंद्रपुर पेटी या दुर्गापुर बस्तर और चंद्रपुर पेटी के नाम से भी इसको हम जानते हैं। ठीक है, ये देख लो भाई। ठीक है, ये छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र पेटी हो गई, यहाँ से ये महाराष्ट्र जुड़ा हुआ है और यहाँ से ये छत्तीसगढ़ यहाँ से जुड़ा हुआ है। फिर उसके बाद कर्नाटक की हम बात करें तो कर्नाटक में बेल्लारी, चित्रदुर्ग, चिकमंगलूर, ठीक है, ये देखें चित्रदुर्ग, चिकमंगलूर, ये सब क्या है? बेल्लारी या बल्लारी, ये सब क्या है भाई? ये सब जो है किसकी पेटी है? लौह अयस्क की। गोवा तथा महाराष्ट्र की बात करें तो ये देखें गोवा और महाराष्ट्र में रत्नागिरी जिले में महाराष्ट्र गोवा पेटी ये हमें दिखाई दे रही है, गोवा रत्नागिरी। ठीक है, तो ये सब क्या है? भारत में प्रमुख लौह अयस्क की पेटियां हैं। आपसे पूछा जाए तो आप मैप के द्वारा दर्शा सकते हैं। और हम ध्यान दें तो ये निचले भारत में ही दिखाई दे रही हैं। यहाँ से हम देखें तो ये निचले भारत में ही दिखाई दे रही है, यानी कि ये सब कर्क रेखा के नीचे ही आपको दिखाई दे रही हैं। ठीक, तो आप कैसे दर्शा सकते हैं इनको? भारत का मैप बनाइए। ठीक है, और ये जो चार जगह हैं, ठीक है, टफ नहीं है, बहुत आसान बात है, चार जगह है ये। एक दिखा देना है आपको एकदम पश्चिमी तट पे महाराष्ट्र गोवा में, एक दिखा देना है आपको साउथ में थोड़ा सा साइड में और बीचों बीच दिखा देना है। ठीक है, जो कि आपकी आ जाएगी ये कर्नाटक की साइड। फिर इधर थोड़ी सी बीच में जाना है जो छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र का एरिया है, फिर इधर झारखंड और उड़ीसा के साइड में दिखाई देना है। यानी कि इस तरीके से चलना है आपको। सबसे पहले आप जो है ऐसे तीनों दिखा दो या ऐसे तीनों दिखा दो, याद रहेगा। और उसके बाद इसके नीचे जस्ट नीचे थोड़े से नीचे तिरछे रूप में आपको ये वाली पेटी दिखाई देनी है जो कर्नाटक में दिखाई देती है। बस हो गया काम, क्लियर।
अब मैंगनीज की बात करें, मैंगनीज क्या है ये? <clears throat> तो इसका मुख्य रूप से इस्पात के विनिर्माण में प्रयोग किया जाता है। किसका? मैंगनीज का। और इसका उपयोग ब्लीचिंग पाउडर, किसमें? ब्लीचिंग पाउडर, कीटनाशक दवाएं और पेंट बनाने में, पेंट यानी कि ये जो पोतने वाला पेंट होता है, ठीक है, उसको बनाने में किया जाता है। भारत में उड़ीसा मैंगनीज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। सबसे ज्यादा मैंगनीज भारत में कहाँ पाया जाता है? सबसे ज्यादा पाया जाता है भाई साहब ये उड़ीसा में पाया जाता है। ठीक, अब देखें हम मैंगनीज को जाने, ठीक, मैंगनीज की बात कर रहे हैं, ध्यान देना, बहुत अच्छे से ध्यान देना। मैंगनीज, मैंगनीज को देख लें। मैंगनीज की इमेज जो है कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगी। मैंगनीज को किस चिन्ह के माध्यम से दर्शाया गया है वो चिन्ह मैं आपको बता देती हूँ ताकि मैप को समझने में आसानी होगी, मैप में ढूंढने में आसानी होगी। तो मैंगनीज को जब हम देखें तो एक छोटा सा फूल जैसी संरचना आपको दिखाई देगी। कुछ ऐसी संरचना दिखाई दे रही है क्या? कुछ ऐसी संरचना आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। मैप में आप देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार की संरचना, ये है मैंगनीज। ढूंढा जाए मैंगनीज क्षेत्रों को, क्या कहते हो? मैंगनीज क्षेत्र में कुछ इस प्रकार की संरचना आपको दिखाई दे रही है। ये देखें भाई, गोवा के पास में देखें, फिर ये देखें शिवमोग कहाँ पाया जा रहा है, इधर पाया जा रहा है। फिर उड़ीसा की बात हमने करी थी, ये देखो केंदुझर, सुंदरगढ़, फिर बालाघाट, मध्य प्रदेश में बालाघाट, फिर ये देखो नागपुर, भंडारा, दिखाई दिया ये छोटे छोटे फूल जैसी संरचना जिनको हम मैंगनीज, इन मैंगनीज को इन फूलों के माध्यम से दर्शा रहे हैं, यानी कि फूल जैसी संरचना के माध्यम से दर्शा रहे हैं। तो सबसे ज्यादा कहाँ मिलेगा आपको? आपको मिलेगा उड़ीसा में, भारत में, भारत में उड़ीसा में मिलेगा सबसे ज्यादा। ऑल राइट, क्लियर हो रही है बात? अब क्या है, अब अलौह खनिज की बात करें, अलौह खनिज जिसमें लोहा शामिल नहीं होता है। अलौह शब्द से ही स्पष्ट हो रहा है जिसमें लोहा नहीं है, अलौह खनिज। तो इन खनिजों में लोहा शामिल नहीं होता है, लोहे का अंश या लोहे की मात्रा इसमें नहीं पाई जाती है। अब इनका उपयोग कहाँ होता है? इनका उपयोग धातु शोधन, इंजीनियरिंग व विद्युत उद्योगों में महत्वपूर्ण भूमिका के रूप में होता है और अलौह खनिज धातु शोधन उद्योग, इंजीनियरिंग और विद्युत उद्योगों में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अलौह खनिजों के उदाहरण कौन-कौन से हो सकते हैं? अलौह खनिज जिसमें लोहा नहीं पाया जाता वो है तांबा, बॉक्साइट, सीसा व सोना। ठीक है, तो क्या तांबे में लोहा पाया जाता है? अगर तांबे में लोहा है तो मतलब मिलावट है। ठीक है, बॉक्साइट है, सीसा है या सोना है, इन सब में अगर लोहा है यानी कि मिलावट है तो इनमें क्या नहीं पाया जाता? अलौह खनिजों में लोहा नहीं पाया जाता है। फिर बात करें अलौह खनिजों में सबसे पहले हम तांबा की, ठीक, तो तांबे की जब हम बात करें तो तांबे के गुण आते हैं कि घात वर्ध्य, तन्य और ताप सुचालक होने के कारण तांबे का उपयोग मुख्यतः बिजली के तार बनाने, इलेक्ट्रॉनिक्स और रसायन उद्योगों में किया जाता है। अब सबसे पहले पहला गुण आता है तांबे का कि ये घातवर्ध्य है। अब घातवर्ध क्या होता है? तो वो धातु जिसे हम पीट सकें, ठीक है, तब भी वो नष्ट ना हो। अब जब तक हम तांबे को या किसी भी धातु को पीटेंगे नहीं, वो एक दूसरे प्रोडक्ट में कैसे कन्वर्ट होगा? जैसे कि तांबे का कोई बर्तन आपको बनाना है, तांबा कॉपर, ठीक है, <laughs> कॉपर रंग जैसे आपने बर्तन देखे होंगे, कॉपर के आपके घर में भी काफी बर्तन होंगे और तांबे के बर्तन में ऐसा माना जाता है कि तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी पियो तो वो अपने स्वास्थ्य की दृष्टि से ठीक रहता है। और आजकल तांबे से बनी हुई चीजें काफी प्रचलन में है, यानी कि पुरानी चीजें धीरे-धीरे वापस आ रही हैं, लेकिन महँगी मिलती हैं, लेकिन उनका प्रचलन भी अब धीरे-धीरे हो रहा है। लेकिन अगर हम देखें तो हमें तो चारों तरफ क्या दिखाई देता है? प्लास्टिक ही प्लास्टिक दिखाई देता है। कुछ भी हो, डब्बे हो, बर्तन हो, बॉटल हो, हर एक चीज, हर एक खाने पीने की चीजें आपको प्लास्टिक के डब्बों में ही मिलने लगी हैं। ठीक है, तो धातुओं का प्रचलन धीरे-धीरे कम होने लगा, लेकिन अब वही चीजें धीरे-धीरे वापस आ रही हैं। तो तांबे में हम सबसे पहली विशेषता की बात कर रहे थे, घातवर्ध होती है। अब घातवर्ध से क्या मतलब होता है? घातवर्ध यानी कि जिसको पीटा जा सके, तांबा आया अब उसको किसी दूसरी आकृति में बनाना है, दूसरे रूप में बनाना है तो उसको पीटना पड़ेगा। ठीक है, जब हम उसको जो है एक दूसरा आकार दे सकेंगे तो वो धातु जिसे हम पीट सकें, जिसको प्लेन कर सकें, एक दूसरा आकार दे सकें, वो कैसी होगी? घातवर्ध होगी। तन्य, जिसको ताना जा सके, ठीक है। और ताप सुचालक होने के कारण तांबे का उपयोग मुख्यतः बिजली के तार बनाने, यानी कि ताप का सुचालक होता है, विद्युत का सुचालक होता है, गुड कंडक्टर होता है, इसी के कारण तांबे का उपयोग बिजली के तार बनाने में किया जाता है, जैसे बिजली की सप्लाई होती है। ठीक है, आपने देखा होगा जब बिजली का तार जो है उसके ऊपर प्लास्टिक लगा होता है या रबर लगी होती है, लेकिन जब हम उसको छीलते हैं तो हमें तांबे के तार दिखाई देते हैं। ठीक है, वही है ये।
इलेक्ट्रॉनिक्स और रसायन उद्योगों में किया जाता है। तो ये तो हो गई इसकी विशेषताएं कि तांबा घातवर्ध होता है, तन्य होता है, ताप का सुचालक होता है और इसी के कारण इसका उपयोग बिजली के तार बनाने, इलेक्ट्रॉनिक्स और रसायन यानी कि केमिकल इंडस्ट्रीज में होता है। फिर अब बात आती है कि तांबा आखिर पाया कहाँ जाता है। तांबे की हम बात करें तो मध्य प्रदेश की बालाघाट खदान है और बालाघाट में भी एक प्रसिद्ध जगह है, एक खदान है, एक जगह का नाम है मलाजखंड। क्या नाम है? मलाजखंड। तो मध्य प्रदेश की बालाघाट में मलाजखंड की खदान है, यहाँ पाया जाता है। झारखंड का सिंहभूम जिला और राजस्थान खेतड़ी खदानों में, राजस्थान की खेतड़ी खदान है, तांबे के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं। अब यहाँ से हमें अलग-अलग जानकारी प्राप्त होती है कि आपसे पूछा जाए कि मलाजखंड की खदानें कहाँ हैं या बालाघाट कहाँ है जहाँ तांबा पाया जाता है, आप कहेंगे मध्य प्रदेश में है। सिंहभूमि जिला कहाँ है जहाँ पर तांबा पाया जाता है? झारखंड में। खेतड़ी खदानें तांबे के लिए प्रसिद्ध है, कहाँ है? राजस्थान में है। यानी कि मध्य प्रदेश, झारखंड और राजस्थान में तांबा प्रमुख रूप से भारत में पाया जाता है। ऑलराइट, क्लियर हो रही है बात? और हाँ जी, लाइक शेयर बराबर से हो रहा है कि नहीं हो रहा है? सबसे पहले तो मुझे ये बता दो कि आपने लाइक कर दिया है, शेयर कर दिया है, और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी-अभी हमारे साथ ज्वाइन किया है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है ताकि एक के बाद एक वीडियो आप तक पहुंचते रहें, आप हमसे जुड़े रहें, क्योंकि सारी चीज़ें आपको एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराई जा रही हैं, आपसे कोई भी पैसा नहीं लिया जाता है, सब कुछ एकदम फ्री में मिलता है आपको। बस आपको देना है क्या? अपना समय और अपना दिमाग। बस अब पढ़ने के लिए समय और दिमाग की आवश्यकता तो होगी ही। अब जब सारी चीजें फ्री में पढ़ाई जा रही हैं तो इतना तो आप कर ही सकते हो, ठीक है। ऑलराइट, तो यहां तक की कहानी क्लियर है। अब क्या है बॉक्साइट? बॉक्साइट क्या है भाई? बॉक्साइट के बारे में जाने तो देखें, एल्यूमिना क्ले जैसे दिखने वाला पदार्थ बॉक्साइट होता है। कैसा होता है? एल्यूमिना क्ले जैसा दिखने वाला बॉक्साइट जो है, क्या एल्यूमिना क्ले जैसे दिखने वाला पदार्थ जो है क्या कहलाता है? बॉक्साइट कहलाता है। यानी कि एल्यूमिनियम का अयस्क क्या है? बॉक्साइट है। बॉक्साइट से एल्यूमिनियम हमें प्राप्त होता है। एल्यूमिनियम तो देखा होगा आपने, एल्यूमिनियम के बर्तन देखे होंगे या दूसरी चीजें देखी होंगी, ठीक है, जिससे बाद में एल्यूमिनियम प्राप्त किया जाता है। तो बॉक्साइट है क्या? बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है जिससे एल्यूमिनियम प्राप्त किया जाता है। क्लियर हो रही है बात? <coughs> फिर एल्यूमिनियम एक महत्वपूर्ण धातु है, ठीक है, क्योंकि यह लोहे जैसी शक्ति के साथ, जी हाँ, एल्यूमिनियम में लोहे जैसी पावर होती है, लेकिन लोहे जैसी ये भारी नहीं होती है, हल्की होती है। आपने देखा होगा कोई भी आप लोहे की चीज उठाएँ और एल्यूमिनियम की चीज उठाएँ, लोहे का डब्बा उठाएँ, एल्यूमिनियम का डब्बा उठाएँ, तो एल्यूमिनियम बहुत ही हल्का आपको दिखेगा, ठीक है। तो अत्यधिक हल्का और सुचालक भी होता है, यानी कि विद्युत का सुचालक होता है, और इसमें अत्यधिक घातवर्धता भी पाई जाती है, यानी कि इसको पीटा जा सकता है, प्लेट के फॉर्म में किया जा सकता है, इसको मोड़ा जा सकता है। क्लियर हो रही है बात? फिर भारत में बॉक्साइट के निक्षेप कहाँ पाए जाते हैं? मुख्यतः अमरकंटक पठार, मैकाल पहाड़ियों तथा बिलासपुर कटनी कटनी के पठारी क्षेत्रों में पाए जाते हैं। कहाँ मिलेगा आपको बॉक्साइट? अमरकंटक पठार, मैकाल पहाड़ी, बिलासपुर कटनी के पठारी क्षेत्रों में बॉक्साइट देखने को मिलता है। ऑलराइट, चलिए अब देख लेते हैं हम मैप को कि मैप में बॉक्साइट कहाँ दिखाई दे रहा है। ये देखें, दिखाई दे रहा है ये सिंबल, ये चिन्ह दिखाई दे रहा है, ये देखें, देखो, हाँ जी, बॉक्साइट मैप में किस तरीके से दर्शाया गया है वो मैं आपको दिखाती हूँ। हाँ जी, अब किस प्रकार की संरचना है तो देखें, एक बना है इस तरीके का बॉक्स, एक इस तरीके का काले रंग का बॉक्स बना है, ठीक है। काले रंग के बॉक्स के अंदर आपको क्या मिलेगा? काले रंग के बॉक्स के अंदर आपको मिलेगा एक गोला, एक सर्कल मिलेगा, ठीक है, इस तरीके का एक सर्कल मिलेगा और इस सर्कल के अंदर एक ऐसी रेखा खींची होगी। क्लियर है? तो ये संरचना इस रूप में आपको क्या दिखाया गया है? बॉक्साइट दिखाया गया है, दिख रहा है। अब बॉक्साइट का क्षेत्र कहाँ कहाँ है? यहाँ हमने देखा कि बॉक्साइट जो है हमें दिखाई देगा आ, अमरकंटक का पठार, मैकाल पहाड़ियां और बिलासपुर कटनी के पठारी प्रदेश में दिखाई देगा। अब देखो भाई, ये निशान कहाँ बना है? कटनी है, बिल्कुल है, अमरकंटक है, बिल्कुल है, बिलासपुर है, बिल्कुल है, मैकाल है, बिल्कुल है, ठीक है, ये कोरापुट है, बिल्कुल है, ठीक है, दिखाई दिया आपको। यहां पर हमने क्या पढ़ा था? अमरकंटक का पठार, ठीक है, मैकाल पहाड़ियां, यह है मैकाल हिल। और क्या पढ़ा था हमने? बिलासपुर कटनी के पठारी क्षेत्रों में, यह है बिलासपुर, ये है कटनी।
क्लियर हो रही है बात? अमरकंटक, मैकाल, कटनी ये कहाँ के क्षेत्र है? ये मध्य प्रदेश के क्षेत्र है। बिलासपुर कहाँ का क्षेत्र है? छत्तीसगढ़ का क्षेत्र है, दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये हो गए वो क्षेत्र जहां पर बॉक्साइट मुख्य रूप से पाया जाता है। बॉक्साइट है क्या? एल्यूमिनियम का अयस्क है। क्लियर? चलिए अब बात करते हैं अधात्विक खनिजों की। तो अधात्विक खनिज कौन से खनिज होते हैं? इस खनिज में धातु नहीं होते हैं, धातु किसी भी प्रकार की धातु नहीं पाई जाती। अधात्विक, अधात्विक जिनमें धातु नहीं हो, शब्द से ही स्पष्ट है ये बात। अब अधात्विक खनिज कौन कौन से होते हैं? तो देखें, सबसे पहले हमें बताया गया है अभ्रक, ठीक है। अभ्रक, अभ्रक की संरचना स्टार के रूप में हमें दिखाई दे रही है। बना लेते हैं अभ्रक को भी और ढूंढते हैं मैप में अभ्रक को भी, ठीक। तो अभ्रक हमें कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। कैसे दिखाई दे रहा है? स्टार के रूप में है, ठीक। ऐसी कुछ संरचना जो है बनी हुई है। एक मिनट, थोड़ा छोटा बना है, हो सकता है आपको दिखे ना, थोड़ा बड़ा बना लेते हैं इसको। हाँ जी, और ये बन गया हमारा स्टार। खोजो भैया कहाँ कहाँ बना है ये सितारा, जिसको अभ्रक को जिस सितारे से दर्शाया गया है, काले रंग का सितारा। खोजो भाई साहब मैप में और मुझे कमेंट करके बताओ कि किस किस क्षेत्र में आपको अभ्रक दिखाई दे रहा है। जल्दी से देखो, ऐसा सितारा आपको कहाँ दिखाई दे रहा है। खोजो भाई, जल्दी कमेंट करके बताओ, स्पष्ट आप सभी को दिखाई दे रहा होगा कहाँ कहाँ अभ्रक दिखाई दे रहा है। देखें, खोजें, चलो भाई आ जाओ। ये देखो, सबसे पहले यहाँ की जान ले, बेसिक इंफॉर्मेशन जान लेते हैं कि अभ्रक होता क्या है, किस रूप में होता है, फिर खोजते हैं, ठीक है। तो अभ्रक जो है एक ऐसा खनिज है, अभ्रक एक ऐसा खनिज है जो प्लेटों अथवा पत्रण क्रम में पाया जाता है, प्लेट के रूप में पाया जाता है, ऐसी पतली पतली चादरों के रूप में पाया जाता है। पत्रण यानी कि पत्तेदार संरचना, पत्ता यानी कि एकदम प्लेन, ठीक है। फिर यह कैसा होता है? पारदर्शी, यानी कि ट्रांसपेरेंट होता है। <clears throat> इसके आर पार हम देख सकते हैं। काले, हरे, लाल, पीले और भूरे रंग का होता है, अलग अलग रंगों में पाया जाता है। काले रंग में, हरे रंग में, लाल रंग में, पीले रंग में, भूरे रंग में पाया जाता है। अब खोज लेते हैं अभ्रक को, देखें मैप में, ये देखो अभ्रक जैसी संरचना कहाँ कहाँ दिखाई दे रही है। काले रंग का स्टार ऊपर से शुरू किया जाए, ये देखो राजस्थान में, अजमेर और बेवर, ये देखो बिहार में गया, झारखंड में हजारीबाग, फिर कहाँ है, फिर कहाँ है, फिर कहाँ है, ये देखो नेल्लोर आंध्र प्रदेश, और बस इतनी ही जगह दिखाई दे रहा है। इसके अलावा कहीं और स्टार बना है क्या? नहीं बना है। क्लियर हो गई बात। अभ्रक कहाँ कहाँ पाया जा रहा है? अजमेर, बेवर, ये है राजस्थान के क्षेत्र, गया बिहार, हजारीबाग झारखंड, नेल्लोर आंध्र प्रदेश, यहाँ यहाँ दिखाई दे रहा है। ऑल राइट, क्लियर। चलिए अब क्या कहानी है। हाँ, इसकी सर्वोच्च परावैद्युत शक्ति, ठीक है, सर्वोच्च परावैद्युत शक्ति अभ्रक के गुण विशेषताएं अब आपको बताई जा रही हैं। परावैद्युत शक्ति इसकी बहुत ज्यादा होती है, ऊर्जा ह्रास का निम्न गुणांक, ऊर्जा का ह्रास इसमें बहुत ज्यादा नहीं होता है, बहुत कम होता है। विंसवाहन के गुण और उच्च वोल्टेज की प्रतिरोधकता के कारण अभ्रक विद्युत व इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में प्रयुक्त होने वाले अपरिहार्य खनिजों में से एक है। यानी कि इसकी सर्वोच्च परावैद्युत शक्ति होती है और ऊर्जा ह्रास बहुत कम होता है, जिसके कारण इसका उपयोग विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में होता है। फिर <clears throat> छोटा नागपुर के उत्तरी पठारी किनारा, बिहार झारखंड के कोडरमा, गया, हजारीबाग पेटी अभ्रक के अग्रणी उत्पादक हैं। फिर राजस्थान के अजमेर और आंध्र प्रदेश के नेल्लोर, राजस्थान के अजमेर और आंध्र प्रदेश के नेल्लोर अभ्रक पेटी भी देश की महत्वपूर्ण अभ्रक उत्पादक पेटी है। यानी कि यहाँ यहाँ पर अभ्रक का उत्पादन होता है। अभ्रक में सर्वोच्च पराविद्युत शक्ति होती है, सबसे ज्यादा पराविद्युत शक्ति होती है। ऊर्जा का ह्रास जो है बहुत कम होता है, उच्च वोल्टेज प्रतिरोधकता होती है, जिस कारण इसका उपयोग विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में किया जाता है। अब अगली बात हम करने वाले हैं चूना पत्थर के बारे में। चूना पत्थर कैसा होता है? चूना सफेद रंग का होता है, ये तो पता है। तो चूना पत्थर या जिसे हम कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम में कैल्शियम कार्बोनेट तथा मैग्नीशियम कार्बोनेट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट के माध्यम नाम से बेसिकली जाना जाता है कैल्शियम कार्बोनेट, यानी कि सी ए सी ओ थ्री इसका रासायनिक सूत्र होता है। तो चूना पत्थर कैल्शियम है कैल्शियम कार्बोनेट तथा मैग्नीशियम कार्बोनेट की जो चट्टानें होती हैं उनमें पाया जाता है, ठीक। और कैसा होता है? चूना जो है सबसे नरम खनिज है। किस प्रकार का खनिज है? सबसे नरम खनिज है, सॉफ्ट होता है ये, क्लियर? चूना पत्थर सीमेंट उद्योग का आधारभूत कच्चा माल होता है। अगर कहीं सीमेंट का उद्योग है, सीमेंट बनाने का कारखाना लगाया गया है, तो उसके लिए सबसे पहले कच्चे माल के रूप में क्या चाहिए? चूना चाहिए, चूना पत्थर चाहिए, ठीक है। और लौह प्रगलन की भट्टियों के लिए भी अनिवार्य है। लौह प्रगलन भट्टियां यानी कि जहां पर लोहे को, वो बड़ी बड़ी भट्टियां जहां पर लोहे को गलाया जाता है, वहां भी चूने पत्थर का, चूना पत्थर का या चूने का उपयोग होता है। ऑलराइट, तो ये हो गई बात खनिजों के वर्गीकरण की। अगर कोई भी बात आपको समझ में ना आई हो तो जल्दी से कमेंट करके बता देना है कि आपको ये सवाल या ये शब्द या ये टॉपिक समझ में नहीं आया है। आपको कमेंट करना है, आपके हर एक सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में दिया जाएगा। और अगर सब कुछ समझ में आ गया है तो लिख देना है ऑल क्लियर। ऑल राइट, तो चलिए चलते हैं और मिलते हैं जल्दी ही अगले सेशन में एक नई जानकारी के साथ, इसी चैप्टर के नए टॉपिक के साथ। अब आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन बेल आइकन को जल्दी से प्रेस कर देना है ताकि जैसे ही Next Video अपलोड होता है आपको तुरंत उसकी जानकारी मिल जाए और आप तुरंत ही हमारे साथ जुड़ पाएं। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। कई सारे स्पेशल कोर्सेस हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। जी हाँ, मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.